गुड इवनिंग फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त आशीष और आप देख रहे हैं आशीष डॉट इन। चलिए देखते हैं इस हफ्ते हमने क्या ट्रेड लिया था, क्या था उसके पीछे का लॉजिक और क्या हुआ हमारे साथ, stop loss गया profit, मिलते हैं सब कुछ आपके साथ। लेकिन सबसे पहले शुरू करते हैं चार्ट से। यहाँ पे हमने सत्रह तारीख को एक ट्रेड एग्जीक्यूट किया था लगभग इस एरिया के आसपास। वो ट्रेड क्या था? वो ट्रेड ये था, एक नहीं लगभग हमने इस हफ्ते दो ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, एक तीन नवंबर का, एक हमारा मतलब करंट एक्सपायरी का, दो एक्सपायरी का, दो दो ट्रेड था। एक था हमारा Calendar Spreads और एक था हमारा ना नॉर्मल स्प्रेड, जो मतलब अपर साइड में कॉल कॉल स्प्रेड हमने बना लिया था। उसको देख लेते क्या था। तो सबसे पहले हमारे TELEGRAM CHANNEL पे चलते हैं। ओके, यहाँ से शुरू होता है, ये दोनों सेम ही है। एक मिनट, ओके ऐसे शुरू करते हैं। सत्रह तारीख को हमने एक ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, लगभग ये था सत्रह सॉरी सत्रह हज़ार पाँच सौ पचास का पी सेल किया, Calendar Spreads था, और एक हमारा सत्रह हज़ार पाँच सौ पचास का पी मतलब पुट Calendar Spreads हमने एग्जीक्यूट किया था, जिसमें हमारा profit था चौदह हज़ार के आसपास हमारा profit था और नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड के आसपास हमारा Loss था। कि किसी भी साइड जाए ये इतना हमारा profit एंड Loss बन रहा है। अब इसके पीछे का लॉजिक ये है कि आईवी जो था बाजार का, जो इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी था वो काफ़ी ज़्यादा लो था, लगभग हमारा चौदह परसेंट से, से भी नीचे था, बहुत ज़्यादा लो था। मैंने यहाँ पर लिख भी दिया था कि आईवी वेरी लो, यहाँ पर आप देख सकते हैं आईवी काफ़ी कम था और प्रीमियम नहीं मिल रहा था, प्रीमियम बिल्कुल भी बाजार में नहीं था, और इसीलिए हमने एक Calendar Spreads बनाया। जैसे कि सभी को पता है, अब Calendar Spreads में ये था कि बाजार कोई भी एक ब्रेक इवन को ब्रीच करे इस साइड में या इस साइड में, हम यहाँ पे कुछ एडजस्टमेंट करेंगे, वो आगे देखते हैं क्या एडजस्टमेंट वो था। तो सबसे पहले कहानी में ट्विस्ट कहाँ पे आई, और एक ट्रेड था, एक मिनट दिखा देता हूँ, थोड़ा सा नीचे होगा। ओके, कहाँ गया? ओके, इस साइड इस दिन हमने एक एनालिसिस भी हमने शेयर किया था चार्ट पे कि Nifty जो है, Nifty वन चांस है कि अपसाइड में एक प्रोबेबिलिटी है, मतलब अपसाइड में एक जाने की प्रोबेबिलिटी है। और वैसे ही आपने देखा कि इस हफ्ते कि अपसाइड में गया मार्केट, काफ़ी अच्छा अपसाइड में रैली भी दिया, इसलिए हमने एक ट्रेड भी यहाँ पे एग्जीक्यूट किया था, लेकिन जस्ट वन लॉट का एक ट्रेड था। सत्रह हज़ार आठ सौ पचास का सी हमने सेल किया और सत्रह हज़ार पाँच सौ पचास का हमने पी सेल कर दिया, एक नॉर्मल स्प्रेड।
उसको हमने जो हमारा डेबिट स्प्रेड होता है, नॉर्मल डेबिट स्प्रेड, उसको हमने सेल कर दिया और बैठ गए। और इसमें ये जो ये वीक था, इस वीक में काफ़ी ज़्यादा हॉलीडेज था, दीपावली था, उसके बाद एक दिन फिर बाद था। उसके बाद हमने क्या क्या देख लेते हैं। ओके, हाँ, जिस दिन हॉलीडे से पहले मतलब फ्राइडे को हमने इस ट्रेड को जैसे profit में आया, इसको हम इस साइड में और दो कॉल सेल कर दिए इस ट्रेड में। ये जो हमारा सेकंड ट्रेड था, थर्ड नवंबर का जो ट्रेड था, इसमें हमने दो कॉल सेल कर दिया, जिससे कि हमारा जो हॉलीडे था लगभग लगातार तीन दिन का, उसमें हम अगर इसको यहीं पे छोड़ देते तो शायद हमको क्या होता, एक आ, मतलब दो दिन का एक थीटा डी के मिलता, जो कि अगर मैं नॉर्मल स्प्रेड में रहता तो Loss में आता। इसलिए मैं थोड़ा इसको एक आयरन फ्लाई की तरह कन्वर्ट करके, या बटरफ्लाई जो भी आप बोल सकते हैं, इसको बटरफ्लाई की तरह कन्वर्ट करके मैं इसको फ्राइडे मतलब तीन दिन हॉलीडे को छोड़ दिया। जहाँ पे मेरे को रिस्क रिवार्ड मिल रहा था नाइन हंड्रेड के आसपास हमारा Loss था दोनों साइड में। और जो अगर सेंटर में कहीं भी, मतलब सेंटर में अगर टॉप पे रुकता है सत्रह हज़ार आठ सौ के आसपास, तो मैं नाइन थाउजेंड के आसपास profit था। और उसके बाद हमने देखते हैं क्या हुआ, तो बाजार नॉर्मली ठीक ठाक अपसाइड में गया। अपसाइड में जाने के बाद जब फ्राइडे को सेशन हुआ, सबसे ज़्यादा हमारा जो मुहूर्त ट्रेडिंग के दिन था, यहाँ पे आप देखेंगे जो मुहूर्त ट्रेडिंग के दिन था, मैं दिखा देता हूँ, मार्क कर देता हूँ। यहाँ से सीधा ये गैप अप ओपनिंग दिया और जो मेरा ब्रेक इवन था उसके लगभग पास में ही था। फिर दोबारा ये मार्केट नीचे आया, ब्रेक इवन से नीचे। और बाजार का जो हमने एक्सपेक्ट किया था कि आईबी काफ़ी, आईबी थोड़ा इंक्रीज होगा, जिससे कि हमें जो लो आईबी से जैसे हाई आईबी पे जाएगा हमको एक Calendar Spreads में ठीक ठाक हैंडसम अमाउंट profit होगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। आईबी डिक्रीज की जगह और ज़्यादा डिक्रीज हो गया, जिससे कि हमारा stop loss हिट हो गया और दोबारा हमने लगभग वन परसेंट के आसपास stop loss दे दिया। फ्राइडे को आप देखोगे तो इतना ज़्यादा लो हो गया, जहाँ पे बारह परसेंट ऑलरेडी लो है, वहाँ से भी दो परसेंट पे आ गया। मतलब पूरे हफ्ते में आईबी बढ़ा ही नहीं बिल्कुल भी, जिससे कि हमारा। और दूसरे दिन ये जब एक्सपायरी के दिन यहाँ पे फिर से एक गैप अप ओपनिंग दिया, आईबी लो होने की वजह से जो हमारा Calendar Spreads का जो टेंट का जो रेंज है वो छोटा हो गया। जैसे गैप अप ओपनिंग दिया, आईबी और लो हो गया, जिसके चलते हमारा जो Calendar Spreads था उसमें थोड़ा सा Loss हो गया। हाँ, एक परसेंट से ज़्यादा ही Loss होता, लेकिन दूसरा जो हमारा ट्रेड था उसने थोड़ा सा कवर करके लगभग वन परसेंट के आसपास हमें एक मतलब stop loss देके हमने इस ट्रेड को यहीं पे ख़त्म कर दिया और एक्सपायरी के दिन एंजॉय किया। लेकिन यहाँ पे सीखने वाली बात यह है, आईबी लो के दौरान और लो जा सकता है, इतना तो ये भी पता लग रहा है। और यहाँ पे अगर मैं मान लीजिए कि यहाँ पे एडजस्टमेंट इसलिए नहीं हो सकता था क्योंकि ऑलरेडी दो दिन दो दिन करके हॉलीडेज ज़्यादा था, जिसके चलते प्रीमियम ड्रॉप तो हो रहा था, ड्रॉप बहुत ज़्यादा मतलब ओवरनाइट हो रहा था। और दिन के मतलब जैसे एक्सपेक्ट किया था हमने कि आईबी इंक्रीज होगा, वैसा आईबी इंक्रीज नहीं हुआ, इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी इंक्रीज नहीं हुआ, जिसके चलते हमें ये नुकसान का सामना करना पड़ा।
और जहाँ की देखा जाए तो अगर ये एक टाइम पे नीचे आ गया था, लेकिन क्या कर सकते हैं, जहाँ पे हमारा stop loss जो होता है वो स्ट्रिक्ट होना चाहिए। Already gap up gap down की वजह से मेरे काफ़ी ज़्यादा स्टॉप लॉसेस हिट हुए हैं, और जो कि मेरा जो एक परसेंट के आसपास stop loss है तो उससे ज़्यादा ही हिट हुए कुछ कुछ ट्रेड में। तो देखा जाए इस ट्रेड में लगभग हमने एक परसेंट के आसपास मतलब हमारा एक गैप अप की वजह से हुआ। पहले तो ये गैप अप, उसके बाद ये गैप अप, ये गैप अप की वजह से मुझे मतलब एक तो रेंज आपको मिल नहीं रहा है बाज़ार में, और ऊपर से गैप अप अलग से, तो काफ़ी ज़्यादा खतरा लगने लगा है अभी। अभी देखा जाए तो मेरे इतने stop loss हिट होने के बाद मेरा साइकोलॉजिकल थोड़ा डिसबैलेंस हो रहा है, मतलब ट्रेड ट्रेडिंग जो Psychology है वो थोड़ा मेरा डिसबैलेंस हो रहा है, जिसके चलते मैंने सोचा कि अभी मैं जो अपना लॉट साइज है और डिक्रीज़ कर दूंगा। और जैसे कि मैं जो आपका है मतलब जो पब्लिक में सिर्फ जो पोजिशनल ट्रेड है खाली वही करूँगा फिलहाल के लिए, जो कि मैं आपको साथ टेलीग्राम पर शेयर भी करता हूँ, वो चीज़ तो कंटिन्यू रहेगा। लेकिन जो मेरा पर्सनल ट्रेड है कुछ जैसे इंट्राडे हो गया, एक्सपायरी ट्रेड हो गया, इनमें मैं काफ़ी ज़्यादा स्टॉप लॉसेस मेरे हिट हुए हैं और अभी फिलहाल मेरा साइकोलॉजिकल इफेक्ट काफ़ी ज़्यादा हुआ है, जिसके चलते अभी फिलहाल मैं सिर्फ आपके साथ जो पोजिशनल ट्रेड करता हूँ वही बस करूँगा। और देखते हैं कि अगले हफ्ते क्या होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीक में और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।